दोस्तो हमारे चैनल घरेलू निस्के को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं गुन गुने पानी में धनिया पावडर खाने के फाइदों के बारे में बात करेंगे धनिये के पावडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं धनिये का पावडर खाने का स्वाद बढ़ाता है साथी खाने के पोसक तत्तो में भी वरद्दी करता है वैसे तो धनिये के पावडर का उप्योग खाने में मसाले के तोर पर डाला जाता है लेकिन आप चाहें तो धनिय के पावडर का उप्योग सीधे तोर पर भी कर सकते हैं धनिय का पावडर खाने से सेहत को कई लाम मिल सकते हैं आप धनिय के पावडर को पानी के साथ ले सकते हैं अगर आप रात को सोते समे धनिय के पावडर का सेवन करेंगे तो इससे आपको काफी लाब मिल सकता है दोस्तो आईए जानते हैं गुनगुने पानी में धनिया पावडर खाने के फाइदों के बारे में कबज की समस्या दूर करे दोस्तों रात को गुनगुने पानी के साथ धनिय का पावडर खाने से आपको कब्ज की समस्य से चुटकारा मिल सकता है धनिया में फाइबर होता है इससे पाचन बहतर होता है अगर आप रोजाना रात को सोते समें धनिय के बीजों का पावडर खाएंगे तो आपका खान अच्छी तरह से डाइजेस्ट हो जाता है ऐसे में आपके आतों की सफाई होगी, मल नरम बनेगा और सुबह आपका पेट आसाने से साप हो जाएगा अगर आपको गंभीर कवज की समस्या है तो आपको धनिय के पावडर का सेवन जरूर करना चाहिए नमबर दो, वेट लोस में साहिक दोस्तु अगर आप मोटापे से परेशान है तो रात को गुन गुने पानी में धनिय का पावडर मिलाकर ले सकते हैं धनिया का पावडर खाने से आपका वेट लोस करने में मदद मिल सकती है नियमित रूप से धनिया का पावडर लेने से वजन कम हो सकता है धनिया आपका वजन घटाने में मदद कर सकता है नमबर तीन, स्कीन में निखार लाए दोस्तों रोजाना रात को गुनगुने पानी में धनिया का पावडर लेने से आपकी स्कीन में निखार भी आ सकता है दरसल धनिया का पावडर खाने से सरीर में जमाट टोक्सिन सासानी से निकल जाते हैं इसे रक्त की सफाई होती है और इसका असर तवचा पर भी देखने को मिलता है इसलिए अगर आपको इसकीन से जुड़ी कोई समस्या है तो आप गुनगुने पानी के साथ धनिया का पावडर मिला कर ले सकते हैं दोस्तो अगर आपको कबज के अलावावी पाचन से जुड़ी अन्य कोई समस्या है तो धनिया का पावडर खाना फायदे मन्द हो सकता है रोजाना रात को गुनगुने पानी में धनिया का पावडर मिला कर खाने से पेट से जुड़ी समस्याओं में आराम मिल सकता है धनिया पांच शरीर को ठंडक दे दोस्तो धनिया के बीजों की तासीर ठंडी होती है ऐसे में इसे पेट को ठंडक मिल सकती है अगर आपको पेट में जलन महसूस हो तो धनिया का पावडर खाना फायदे मन्द हो सकता है दोस्तो आईए जानते हैं धनिया का पावडर कैसे खाएं दो में एक चम्मची धनिय का पाउडर डालें और रात को सोते समय पी लें आप कुछ दिनों तक रोजाना धनिय के पाउडर का सेवन कर सकते हैं दोस्तों रोजाना रात को गुन-गुने पानी में धनिय का पाउडर मिला कर खाने से आपको कबज की समस्य से छुटकारा मिल सकता ह इससे वेट लोस में सहयता मिल सकती है इसकीन में निखारा सकता है और पेट की अन्य समस्याओं से निजात मिल सकता है आपको बता दे की धनिय की तासे ठंडी होती है इसलिए अगर आपकी पित पर करती है तो आप भी धनिय के पावडर का सेवन आसानी से कर सकते हैं धनिय का पाउडर पीने से आपको लीवर की सफाई करने में भी मदद मिल सकती हैं दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें